आपका स्वागत है पतानी धकनों के नीचे क्या है? छी, मैंने इतना घट्यार बड़ा लॉलीपॉप कभी नहीं देखा मेरा भी कोई कम बुरा नहीं है लेकिन कम से कम ये इतना बड़ा नहीं है दोस्तो, इस बार हम इस पस्ट रूप से लखी नहीं है लेकिन सबसे ज़्यादा बदकिस्मत कैंडी निकली हाँ, वो तो सही है लेकिन तुम्हें पहले लॉलीपॉप खाना होगा क्योंकि तुम्हारा सबसे छोटा है ठीक है, मैं कोशिश करती हूँ आशा करती हूँ कि मेरी तवित खराम नहीं हो मुझे नहीं लगा था कि अतना स्वादिस्ट होगा ओ, ऐसा लगता है कि मख्य में जान आ गई है ची, कितना घिनोना मेरे मुँ में जिनना मख्य थी तुम किस पर हस रही हो, पॉली तुम्हारी बारी है बस, मुझे इसी बात का डर था उमीद है कि बिच्चु मुझे डंग नहीं मारेगा लेकिन इस लॉली पाप का स्वाद तो कुछ और ही कह रहा है यह बहुत स्वादिस्ट है, मैं इसे जल से जल खाना चाहती हूँ ओ, लगता है मैं उस सर्प्राइस की बारे में पूरी तरह से बूल गई, जो अंदर है यह एक असली बिच्चु है और उसने मेरी नाग पर डंग मार दिया आ, कितना दर्द हो रहा है बिचारी नाग और मेरे दोस्त भी ऐसे ही है, वो यह भी मुझे पर हस रहे है कैंडी, ऐसा ही कुछ तुम्हारा बिंजार कर रहा है क्यों? मशली मुझे डंक नहीं मारेगी किवल यह घिनौनी है और तुम सही थी इसका स्वाद लॉली पॉप की तरह ही है अच्छा है मेरे पास इकाल गिया है पॉली जब वो खा रही है, चलो खेलते है पॉली, सोना बंद करो, मैंने कहा जागो कैंडी का लगभग हो चुका है मैं इस पर इतना समय क्यों बरबाद कर रही हूँ इस लॉली पॉप को बहुत तेजी से खाने का एक शानदार तरीका है ओ, थोड़ा सावधान रहो हाँ, लड़कियो, अब तुम्हें मेरे लिए ज़्यादा इंजार नहीं करना पड़ेगा यह बहुत स्वाधिस्ट है, बहुत बढ़िया और मैं सब खाल लूँगी लेकिन मश्ली का क्या? मुझे आशा था कि तुम उसके बारे में भून जाओगी ओ, यह कितनी घिनानी है और इसे बदबु भी आ रही है अरे भापरी, वो जिन्दा है और उसने अपनी पूट से मुझे बहुत जोड से मारा हाहा, कैंडी को एक मश्ली ने पीटा यह बिल्कुल भी फानी नहीं है मुझे यह भी खाना होगा उफ, मुझे लगता मैं कुछ जादा ही जल्दी में थी क्योंकि यह बहुत घिनानी है मुझे बस उल्टी होने वाली है लेकिन फिर भी तुम्हें इसे खाना ही पड़ेगा मुझे पता इसे जल्दी कैसे करना है हो गया यह घिनानी थी पर मैंने कर लिया आ, चोट लग गई कैंडी आगे से सावधान रहना इस बार पहले धकन मैं खोलती हूँ मुझे ट्विक्स बहुत पसंद है मुझे भी यह चॉकलिक बहुत पसंद है लेकिन यह इतनी छोटी क्यों है मेरी किस्मत मेरे साथ नहीं है ओ, जरा देखो मुझे कितनी विशाल चॉकलिक मिली है इसे कहते हैं चॉकलिक बार जारा, पर तुम पहले खाओगी खुशिशे, मुझे उमीद है मेरी चॉकलिक बार कम से कम सबसे स्वादिस्ट है इसे अपने हाथों से खाना काफी खटीन है इसलिए मैं इसे ट्वीजर से करूँगी चलो, कि सिखाती हूँ बहुत स्वादिस्ट यह सच में अच्छा है अब मेरी बारी है मैं वास्तमेश विशाल चॉकलेट बार का स्वाद लेना चाहती हूँ लेला, तुम कैंडे रैपर ऐसी क्यों खैक रही हो यह अच्छा नहीं है मैं बस ट्विक्स को जल्दी से बाइट करना चाहती थी यह आव विश्वस्नी रूप से स्वादिस्ट है मन और आई कि सारी चॉकलेट को एक ही बार में खा लू हे, सामधान रहो इस तरह से तो तुम हमें पूरी तरह से चॉकलेट से धग दोगी स्वाद इस चॉकलेट और क्या वो बुरा है मैं खाखा कर ठक गई हो नहीं, तुम्हें दूसरे भाव भी पूरा खाना होगा मैं कोशिश करूँगी मुझे एक तरीका पता है कि बहुत जल्दी कैसे कुछ खा सकते है ओ, ओ, काम नहीं किया हाँ, अब इसने काम किया मुझे बस मदद की जर्वत ही ओ, मेरी गर्दन को क्या हो गया परेशान बातो, यह तुम्हें सूट कर रहा है खैर, अब मेरी बारी है चौकलेट खोलने की लेकिन पहले मैं उनकी मदद से लीला के साथ शरारत करूँगी मैं नुकिले दातों के साथ बैमपायर की तरह लग रही हो न अहाँ, लेकिन नुकिले दात भूरे क्यों है लेकिन मैंने सबको हसाया अब चौकलेट खा सकते है, बहुत स्वादिश्ट फिर भी ट्रिक्स बार से अच्छा कुछ नहीं है बस उंगलिया चाटना यह बाकी है इस बार हमारा क्या इंजार कर रहा है क्या, केवल यह है लेकिन तर्बूज की भी इस खाये नहीं जा सकते और मेरे पास असली तर्बूज है या यो कहें, उसका हिसा लेकिन मुझे पूरा तर्बूज मिला है लेकिन पॉली को सम्मान देती हुए मैं उसे पहले खाने के लिए कहती हूँ सही, क्योंकि मैं यह सब से भूखी हूँ स्वादिस्ट कितना रसीला और मीठा तर्बूज है पर इन बीजो को कहा रखना है चलो सोचती हूँ कुछ लेला, मदद करो अरे वहाँ पॉली तुम्हारे बीजो ने मेरे तर्बूज में छेट कर दिया है अब मुझे पता है कि इसके अंदर रंगीन कैंडी का एक पूरा खजाना है और इसके अलावा कैंडी बहुत स्वादिस्ट है तो फिर देरी क्यों, सारे कैंडीस को एक ही बार में क्यों नखा लिया जाए स्वादिस्ट और मुझे ऐसा लग रहा है कि इस तर्बूज का छिलका भी इसके अंदर जितना ही स्वादिस्ट होगा और यह सच है, मैं बहुत खुश हूँ मैं कितनी लग्य हूँ दोस्तो, मैंने काफी खा लिया खेर जारा, अब तुम्हारी बारी है बीस को खाने की तर्बूज के बीस खाना थोड़ा अजीब है यह बिल्कुल भी स्वादिस नहीं है लेकिन मुझे पता है किसका क्या करना है मैं अपने आप असली तर्बूज क्यों नहीं होगा आती मेरी दादे ने मुझे पौधो की उचित देखबाल करना सिखाया है जारा तुम सावधान रहो तुम चारो और मीटी भी खेर रही हो ची वो हमारे मुझे भी आ गई है यह चोटा गड़ा बन गया अब इसमें बीज डाल कर इसे धग देना है और अब इसमें पानी डाल देती हो और बस अब इंजार ही करना मचा है चलो देखते हैं क्या होता है ओ वाँ, सब कुछ कितनी जल्दी हुआ मुझे बिश्वास नहीं हो रहा कि उसने क्या हुगाया है क्या? ताराम तर्वूस बड़ा हो गया है अब इसे टुग्डों में तोड़ने का समय आ गया है काकि इसे खाया जा सके हो गया आखिरकार मैं एक ताजा, मीठा और रजदार तर्वूस का आनन ले सकती हूँ बहुत बड़िया मैं बहुत कुश हूँ जारा तुम कितनी फ़ानी हो मैं तुम्हें चुनौती देंगी मैं पहले पहिया घुमाऊंगा वा, अलग-अलग तरह के आईस्क्रीम ऐसा तो लोग केवल ख्वा भी में देख सकते है केक, अब तुम स्पिन करो ओ, मुझे चक्कर आ रहे है मुझे क्या मिलने वाला है अरे नहीं मुझे ये सजा क्यों मिल रही है मिर्च कितनी तीखी होती है मैं स्वादिस केक का स्वाद भी मैसूस नहीं कर पाऊगी हाँ, तुमारा केक मिर्च के साथ अधिक खतरनाक लग रहा है लेकिन आईस्क्रीम सिर्ट केक को सजाएगी क्योंकि ये रंगीन, सुन्दर और बहुत स्वादिस्थ है मैं यह भी जानता हूँ कि केक को और भी सुन्दर कैसे बनाया जा सकता है सबसे उपर एक इस्टर केक बनाए मेरी आईस्क्रीम बकेट में है केक को और भी उचा बनाना अच्छा होगा इन आईस्क्रीम बॉल्स की मदद से वाँ, कितना लंबा है तुम्हें नहीं पता कि यह कितना स्वादिस्थ है अब मैं एक टुकड़ा खाऊँगा और सब कुछ विस्तार से वर्णन करूँगा बहुत बढ़िया जैसा मैंने सोचा था बहुत स्वादिस्थ केट, शाय तुम भी इसे खाना चाहो बेशक मुझे यह चाहिए तुम्हें चाहिए पर मिलेगा नहीं जब तुम्हारे पास मिर्ट्स के साथ एतना बड़ा केक है तो तुम्हें मेरे केक की जर्वत क्यो है चलो उसे खाओ आशा करती हूँ कि एक दो बाइट बाइट के बाद में यहां आग नहीं लगाऊंगी मेरे लिए दुआ करना मेरा मेरा पूरा मुझ जल रहा है भयानक, अब मैं एक टुकरा भी नहीं लूँगी यह असली आतना है अच्छा ठीक है, फिर तुम्हें सजा का पईया गुमाना होगा देखते हैं, तुम्हें क्या मिलता है टवैस को मुझे तुम्हारे केक को और भी तीखा बनाना होगा और टवैस को इसमें मेरी मदद करीगा तुम क्या कर रहे हो, रुको अब यह नीले से लाल हो गया है कितना भयानक अब यह जरूर आग लगने वाली है अगर यहां आग लगेगी तो यह तुम्हारी जिम्मेदारी होगी टॉम ओ, कितना तीखा मुझे अपना मुँ भी महसूस नहीं हो रहा है और तुम्हारे कानों से भाब निकल रहे है ओ, ओ, मुझे लगता है कि मैं उड़ जाओंगी कहां, और केक कौन खाएगा लगता है इस पर हमें खुद पहिया रोपना होगा बेतर होगा इसे अपनी आख बंद करके करे और यह क्या है? में उनी सो रचार मेरा सलाद बनाने का कोई रादा नहीं है पर तुम्हे करना होगा काश मैं लखी निकलू और मुझे कुछ स्वारिस मिले यह सही नहीं है, इसे फिर से चलाना होगा सब कुछ एकदम सही है और अगर तुमने चीटिंग किया तो तुम्हें सजा का पईया घुमाना होगा तो मेरा चॉकलेट टुपार कहा है? मुझे निटेला और बियोनो बहुत पसंद है और मुझे अब तक का सबसे अधिक कैलोरी वाला केक बनाना है यहनी जितना गंदा है जैसे कि इसमी केबल फैट हो बड़ निटेला तो कमाल का है मैं इसे हर समय खा सकता हूँ मैं केक पर मेरनीच कैसे डाल सकती हूँ कितना गाड़ा है यह एक बार फिर साबित होता है कि बहुत मोटा है मेरे पास एक आइडिया है बेटेला भी गाड़ा होता है इसलिए मैं इसी पुट्टी की तरह इस्तेमाल करूँगा मुझे बस केक को चॉकलेट पेश्ट से भढ़ना है यह शायद अब तक का सबसे स्वादिश पुट्टी है अब केबल केक के उपर एक रॉलर के साथ पेश्ट फैलाना रह गया है फिर यह एक दम एक समान स्वादिश्ट होगा देखो कितना अच्छा लग रहा है यह मुझे भी खाना है अब मेरे पूरे चेरे पर चॉकलेट है पर यह बढ़िया है कम से कम मैं कुछ स्वादिश तो खा पाऊंगी स्वेव कुप मैनिश अभी भी बाहर नहीं आ रहा है अब आओ भी आखिरकार लेकिन यह घिनोना लग रहा है मेरे केक में कुछ गरबड है शायद यह काफी नहीं है दोबारा जाज करने की जर्वत है अब तक मैं यह रोलर ले लेती हूं और इससे मैनिश को पूरे केक पर फैला दूँगी मुझे लगता है यह काफी नहीं है मुझे इसके उपरी भाग में एक और परत लगानी होगी यह क्या है मैंने इस कहां से आया केट प्लीज इससे बाहर निकालने में मदद करो मेरे पास फालते समय नहीं है मुझे अभी भी केक पर चॉकलेट की परत लगानी है वैसे यह एक बहुत ही जिम्मेदारी भरा काम है यह एकदम सही निकला लेकिन मैं खीरे को कैसे खाऊँ यह काम तो और भी मुश्किल है खास कर जब मेरा हाथ किसी कैन में फसा हुआ हो देखो मैंने कितना बढ़ यह केक बनाया है यह बहुत चॉकलेटी और इतना बड़ा है मैं भी यह खाना चाहती हूँ क्या तुम मुझे कम से कम इसे चक्नी दोगे और बदले में तुम्हे अपना केक दोगी तुम्हारा केक यह तो देखने में भी खराव लगता है नई, मेरे लिए चॉकलेट काफी है कितना स्वादिस्ट है मुझे भी यह खाना होगा पर मुझे नहीं लगता कि यह स्वादिस्ट होगा और मैं खाकर खुश होगी तुम्हारा चेरा देखने लाइक है मेरे पास एक भायाना केक है इस बार मुझे क्या मिलने वाला है वाँ, कॉटन कैंडी, बहुत बढ़िया आशा करती हूँ कि मुझे भी कुछ स्वादिश मिलेगा यह सिर्फ छोटे कैंडल्स है कैंडल्स, जिनने तुम्हे खाना पड़ेगा और मैं इसे देख कर हसूँगा लेकिन मुझे बहुत सारे कॉटन कैंडी खाने है इससे केवल खाया नहीं जाता बलकि इसे बहुत सारी चीज़े भी बना सकते है केवल मूची नहीं, एक दाड़ी भी और अमेक पायरेट हूँ कॉटन कैंडी बहुत अच्छे होते है स्वादिश्ट, और सबसे महत्मुन बात बहुत मज़ेदार तुम सही कह रहे हो, मैं भी इसे खाना चाहती हो मुझे आसा है कि तुम्हें कोई आपती नहीं होगी यह वास्ता में स्वादिश्ट है स्वादिश्ट? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? मेरी सारी कॉटन कैंडी वापस दो मैं अभी केक सजाने जा रहा हूँ पॉटन कैंडी का हर टुकड़ा मेरे लिए महत्वर रखता है और इस कैंडी से बहुत सुन्दर आकरितिया भी बना सकते है बनी और यहां तक की एक बतक भी यह मेरे पहले से ही स्वादिश्ट और बड़े केक पर बहुत अच्छे लगेंगे अब इस शांदार चीज को खाने का समय आ गया है बहुत स्वादिश्ट जैसा मैंने सोचा था मुम्बत्यों के साथ केक बेशक अच्छा है लेकिन उन्हें कैसे खाऊं? इन्हें केबल जला सकते हैं और बस लेकिन यह बहुत अच्छा लग रहा है यह मानना होगा तुम सही करे हो केक कमाल का दिख रहा है और अब मुम्बत्य को बुझा दो हाँ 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 तुम्हें यह मजाक लग रहा है तुमने अलार्म सेट कर दिया था आँ अब हम सब भींग जाएंगे मैंने क्या किया? मुझे कुछ नहीं पता वेव को पानी चौम, यह सिब तुम्हारी वज़े से है अच्छी बात है कि कम से कम केक को नुकसान नहीं हुआ लेकिन मेरा नुकसान हुआ हाला कि यह अभी भी अभिश्वरस्य रूप से स्वादिस्थ है मेरे लिवी से खाने का समय है बेशा कैंडल खाया नहीं जा सकता लेकिन केक लाजवाब है मैं बहुत खुश हूँ प्लीज, मेरे लिए एक बोतल में जेली बनाओ क्यों नहीं? यह पहली बार मैंने यह देखा है बढ़िया चलो देखे मेरे पास क्या है कोला, जो हमें चाहिए देखो, मैं कैसे कर सकती हूँ बस कोला, पी लिया थोड़ा सा सही में, यह अचा है न मुझे कोला बहुत पसंद है कोल अरे अब क्या होने वाला है ओ, नहीं, नहीं, नहीं मुझे बचा मुझे खेद है, मुझे खुद भी इसके उमीद नहीं थी अब इस कीटल जालने का समय है मुझे लगता है कि बच्चा वास्तों में इसे पसंद करेगी वा, मेरे पास अभी भी मैपल सिरप है, मैं इसे भी इसमें डालूंगी, और मीठा बहतर, अब हम धकन बंद कर देते हैं और बूतल को हिलाते है हाँ और ओफ यह धकन जस अटक गया है सिरप की वज़े से, आँ मदद करो, ओफ खुल जाओ ओ नहीं मैं ठीक हूँ ठीक है, पर लेकिन यह आभी भी चिपका हुआ, अरे नहीं यह ठीक है, मिरा हाथ आज़ाद हो गया ओ, बेचारा मैनिक्योर कुछ नहीं, मुखे बाद बच्चे को खिलाना है मैं फ्रिजिंग स्टे के साथ कोला से जेली बनाऊँगी, चलो देखते हैं हाँ, बिल्कुल सही ओ, दाली, क्या तुम सो गई हम एक चुनाथी में है, देखो मैं क्या चार्डिय लेकर आई हूँ मेरी राय में यह बहुत ज़्यादा है जैम, यह शहद लेना आसान है मैं शहद दूँगी बेबी, मैं पहले से ही तुम्हारे पास आ रही हूँ चलो मैं इस प्यारी को फ्रेज कर दूँगी और बस केवल शहद चलो, देखो मैं क्या करती हूँ मैं कोला लेती हूँ और देखो मैं क्या करती हूँ शैप भी ट्रिक्स करना जानता है और मैं एक ट्राइंग पैन में कोला डालूँगी और गमी बेर भी इसमें डालूँगी और जली बनाने के लिए हमें इसमें जेलेटिन चाहिए सभागी से मेरे पास हमेशा रहता है अब इसे केवल मिक्स करने और बोतल में वापस डालना बाकी है इस तरह से बहुत ही कासान हो जाएगा जली लगबग त्यार है यह बहुत स्वादिश लगड़ा है ओके वाँ देखो बोतल में यह कितनी अच्छी तरह से जा रहा है बोतल भर गई और यह लगबग त्यार है बहुत बढ़िया मैं बहुत खुश हो अब बस इसे जमाना है हाँ चलो देखो इस तरह से मैं इसे जमाती हो सूपर फ्रीज बस एक सेकंड और यह त्यार है एक दम फ्रेश आसाल और धन्यवाद चलो आप ट्राइ करो ओ ठीक है मुझे याद दिलाने के लिए धन्यवाद यह अभी त्यार ओ, मेरी हतेलिया जम रही है ओ, नहीं यह कितना ठंडा है क्या करूँ मैं अपने हाथों को महसूस ही नहीं कर पा रही हूँ अभी हवा देती हूँ शायद वे गर्म हो जाए ओ, यह काम क्या भगवान का शुक्र है दादी ठीक है बेबी, जेली ले लो वा, एक ही बार में तीन पता नहीं कहां से शुरू करू ओ, कितना प्यारा है यह तो है मैं इसे पहले ट्राई करूँगी ओ, थोड़ा हानी वा, मुझे लगता यह बहुत स्वादिस्ट होगा वा, जमा हुआ शहत यह बहुत मीठा और स्वादिस्ट है वा, मेरा फेवरेट कूला अंदर क्या है? दिल्चस्प मैं इसे खुशी के साथ ट्राई करूँगी ओ, जेली मुश्किल से निकल रहा है लेकिन यह बहुत अच्छा लग रहा है चलो मुझे यह बहुत पसंद है यह बहुत साथ इस्ट है हाँ, धन्यवाद शेफ और क्या बच्चा है? ओ, मेरी बहन की जेली वा, मैं इसमें कैंडी देख रही हूँ चलो, अब इसे ट्राई करती हो वा, यह कितना खुबसूरत है वा, सोपर यह सबसे अच्छी जेली है जिसे मैंने कभी खाया है और निश्चित रूप से बहन जीत रही है धन्यवाद बहन ऐसा कैसे? शावास मेरी बच्ची अगला डिश वाफल है बढ़िया ओप्सन है क्या? समझ गई मैं उन्हें बनाना नहीं जानती ठीक है ब़फल के लिए डो बनाने के लिए आटा अंधे और बटर लेना होगा और अब मैं चीनी और इसमें दूर मिला देती हूँ हाँ यह बढ़िया है मेरा विस कहा है? हाँ यहा है अब दादी दिखाएगी अपना कमाल मैं इसे तेजी से मिक्स करती हूँ मुझसे आगे निकलने का कोई मौका किसी को नहीं मिलेगा वाँ ठीक है दादी क्या आपने देखा है कि मैं कैसे कर सकती हूँ हाँ अब यह देखिए क्या मिक्सर से मिलाना असान नहीं है अपनी ताकत को बचाना और कलपना दिखाना बहतर है मेरे पास पहले से ही एक अच्छा आइडिया है मुझे लगता है कि बच्चा इसे पसंद करेगा मैं इसके लिए रंगी इन वाफल बनाऊंगी वह डोल लाल हो जाएगा और यह पीला, हरा और नीला हो जाएगा हाँ खैर तुम लोग कुछ भी करो मैं तो इसमें न्यूटेला डालने वाली हूँ और जीत मेरी होगी दादी और सायफ डिशेस के बारे में कुछ भी नहीं समझते है चौकलेट पेश सभी को पसंद होता है चलो वाफल मेकर को खोलो और इसमें बैटर डाल दो और यह तैयार है एक दम असान था बहुत गर्ण, लेकिन बहुत आसाल और लगता है स्वाजिश भी है चलो इसे खा कर देखते है हाँ, मैं बिलकुल सही थी यह बहुत अच्छा है हाँ, मैं रूप नहीं सकती ओ, पर यह तुम्हारे लिए नहीं है ओ हाँ, मुझे पता है चलो, मैं दूसरा बना लेती हूँ अच्छा ठीक है फिर से मत खा जाना अच्छा है कि दादी के पास सब कुछ कंट्रोल में है कितनी स्वादिश खुश्बू आ रही है जीत मेरी होगी कर लो बात मेरा वफल बहुत सुन्दर है तुम्हें ये कैसा लग रहा है? तुम दादी को हरा नहीं सकती चलो, फाइट करते है ओ, ये वफल तो बहुत ही स्वादिश्ट है मैं रूप नहीं सकती मेरी बहन मुझे माफ कर दो लेकिन मैं ये पूरा खा जाओंगी क्या? हम वास्ता में एक चुनावती में है तो क्या हुआ? मैं बस, मैं फिर से बना लूँगी क्या? क्या मैंने सब बना लिया? आरे नहीं, सब खत्म हो गया मैं क्या करू? मेरे पास एक आईडिया है मेरे बैकपेक में जरूर कुछ होगा ये, ठीके नूडल्स का एक पैकेट मैं इसे एक वाफल बनाऊंगी बस इसे उबलते पानी में डालना है और थोड़ा इंजार करना होगा नूडल्स तयार है बागी काम वाफल करेगा तब तब मैं एक्स्ट्रा खत्म करती हूँ ये बहुत स्वाबिस्ट होगा चलो, इसे खूला इसमें नूडल्स डाला और बन कर दिया और तब तब मैं इसे और खा लेती हूँ कितनी भोखर है मेरा आईडियल वाफल तयार है ये बहुत अच्छा बना है मैं इसे दो भागों में काट डूँगी रेंगो की तरह लगेगा और मैं क्रीम से बादल बनाऊँगी वाफ, मैं उन्हें स्प्रिंकल से सजाऊँगी ये जीतने के रास्ते पर है ये वास्ता में बहुत सुन्दर बना है दादे की सफलता का अपना रहाश है बास्किन रॉविन्स आइस्क्रीन स्ट्रॉबेरी और पाउडर बच्चा निश्चित रूप से इसे पसंद करेगा मुझे यकीन है वाह जराई से देखो कितना सुन्दर है दिलचस्प दादी बहुत अच्छी है पर मुझे भी अपना बेस्ट देना होगा ऐसे वफल के साथ क्या होगा मैं ऐसे चीज स्प्रिंकल के साथ छिड़कूंगी शायद मैंने बहुत ज़्यादा डाल दिया क्या, सब ठीक तो है न तुम पूरी धंदी हो गई है तुम्हें सावधान रनना होगा कोई बात ने, मैं ठीक हो देखो मेरा चेहरा साफ हो गया और मैं अपने हाथ चाड़ूंगी हाँ, ये कितना स्वादिश पाउडर है क्या तुम्हें चाहिए नई, हम ठीक है शिष्ट अचार नाम की कोई चीज नहीं है ओ, यहां बहुत सारे चीज है पर यह क्या है मैं इसे ट्राइ करती हूँ पहले बिल्कुल अलक्सा है ओ, अरे बापरे, ये तो भयानक है मैं इसे नहीं खाऊंगी क्या? उफ वा, रेन्मो बफल स्वादिश्ट और ये बहुत खुबसूरत भी है पूल, मुझे ये पसंद है ये बहुत स्वादिश्ट है अद्बूत धन्यवाद वाउ, आइस्क्रीम वफल सही कॉंबिनेशन है हाँ, और स्ट्रावबेरी मेरे मूँ में तो पानी आ रहा है ओ, भगवान ये कितना स्वादिश्ट है हम, इसकी स्वाद के तो कहने ही क्या ओ, मुझे और चाहिए दादी, आप जीत गई एक दम सही ये